चैनल को subscribe कर लें। Subscribe करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, इसको आप चार बार पी लें, आपके शरीर की सारी समस्याएं खत्म। यानी कि अगर आपकी हड्डियों का कमज़ोर होना, उठते बैठते समय दर्द होना, मांसपेशियों में अकड़न और दर्द होना, बहुत जल्द ही थकान होना, कमज़ोर दांत, कमज़ोर नाखून, झुकी हुई कमर, बालों का टूटना या झड़ना कैल्शियम की कमी के लक्षण होते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको ये भी प्रॉब्लम है, यानी कि नींद ना आना, डर लगना, दिमागी टेंशन रहना, कैल्शियम की कमी से ही होता है। शरीर का सुन्न हो जाना, हाथ पैर में झुंझुनी आ जाना, याददाश्त कमज़ोर होना और अधिक डिप्रेशन में रहना, दोस्तों ये सारे लक्षण आपके कैल्शियम की कमी की वजह से हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को subscribe कर लेना। तो दोस्तों आप subscribe करना बिल्कुल फ्री है, आप बिल्कुल बेधड़क होकर के चैनल को subscribe किया करिए और वीडियो को लाइक किया करिए। तो चलिए आप चलते हैं वीडियो को। और अब मैं आपको बताती हूँ इस पाउडर को बनाने के लिए मैंने कौन-कौन सी चीज़ों का उपयोग किया है। तो दोस्तों सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें चाहिए मखाना, यानी कि मखाने। मखाने में एंटी एजिंग तत्व होते हैं जो बुढ़ापे के असर को कम करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है, साथ ही साथ आपके बुढ़ापे को जल्दी से नहीं आने देता है। मखाने खा, मखाने से आपके शारीरिक कमजोर दूर होती है, आपके शरीर में चुस्ती फुर्ती आती है और आपके दिल की जो मांसपेशियां होती हैं उनको ये मजबूत करता है और उनके खून के संचार को अच्छा रखता है। अगर आप मधुमेह के बीमारी से पीड़ित हैं, यानी मधुमेह के पेशेंट हैं, तो आपके इंसुलिन के स्तर को ये बराबर करके शक्कर की मात्रा को कम करता है और साथ ही साथ ये आपके तनाव को कम करेगा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। दोस्तों ये जो मखाना होता है ये आपकी हड्डियों के जोड़ों को संबंधित समस्याओं को ये बिल्कुल जड़ से ख़त्म करेगा, यानी कि हड्डियों के दर्द को ख़त्म करेगा। इसमें मौजूद कैल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाता है। मखाने से आपका पाचन तंत्र मजबूत बनता है। इसमें मौजूद विटामिन मिनरल इससे आपके मेटाबॉलिज्म भी एक्टिव रहता है। और दोस्तों मखाने से आपके शरीर में मौजूद विटामिन्स की कमी पूरी होती है, ये आपके शरीर के इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। अब यहाँ पे दूसरी सामग्री मैंने यहाँ पे लिया है, ये है दोस्तों तिल। तिल में मौजूद कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, जिंक और सेलेनियम दिल की मांसपेशियों को एक्टिव रखता है, यानी कि मजबूत करता है और साथ ही साथ आपकी हड्डियों को मजबूत करेगा, हड्डियों को विकास करने में तेजी से काम करता है। आपके बच्चों की हड्डियों के विकास में ये तेजी से काम करेगा, यानी कि बढ़ावा देगा और आपके त्वचा संबंधी सारी समस्याओं को ये जड़ से ख़त्म करेगा। आपके पिंपल्स, झाइयाँ और आपके जो ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, यानी मैं, मेरा कहने का मतलब है सारी प्रॉब्लम के ये ख़त्म करेगा, हड्डियों को भी मजबूत करेगा और साथ ही साथ ये आपके शरीर में खून की मात्रा को सही करेगा, यानी कि अगर खून कम होगा तो सही करेगा। यानी कहने का मतलब है आपके शरीर की सारी समस्याओं को ये ख़त्म करेगा, लीवर किडनी सबको ये अच्छा करेगा। अब इसके बाद में इसमें तीसरी सामग्री हम लेंगे दोस्तों, ये है बादाम। बादाम तो सभी के घरों में आप लोग खाते ही होंगे, बच्चों को भी खिलाते होंगे। बादाम में vitamin E, fibre, omega three fatty acid और प्रोटीन जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं। बादाम आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, यानी कि बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को ये कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को ये बढ़ाता है। दोस्तों, बादाम में प्रीबायोटिक गुण होता है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में बहुत तेजी से मदद करता है। ये आ, आपके आंतों में मौजूद गुड बैक्टीरिया के निर्माण को बढ़ाता है, जिससे कि ऐसी कोई बीमारी नहीं होती है जिसका असर आपकी आंतों में हो, और साथ ही साथ आपके त्वचा का भी ये ख्याल रखेगा। और साथ ही साथ अब इसमें हमें लेना है सौंफ। यहाँ पे मैंने मोटी वाली सौंफ ली है। दोस्तों, सौंफ में विटामिन सी की ज़बरदस्त मात्रा होती है और इसमें आवश्यक खनिज भी होते हैं, जैसे कैल्शियम, सोडियम, फास्फोरस, आयरन और पोटेशियम। ये आपके पेट की बीमारी को दूर रखेगा, यानी कि पेट में जो आपके मरोड़ उठता हो, आपके कब्ज बनता हो, आपका सुबह पेट साफ ना होता हो, यानी कि पेट के कब्ज की समस्या को ये जड़ से ख़त्म करेगा। सौंफ खाने से आपकी जो दृष्टि है, यानी कि आपके आंखों की जो रोशनी है, इससे ये तेज होगी। तो चलिए यहाँ पे अब मैं आपको बताऊंगी आपको कितनी मात्रा में इन सभी चीज़ों को लेना है। दोस्तों, जैसे जैसे आप घर में बच्चों को आप अपने मार्केट से पाउडर लेकर के आते हैं, पिलाते हैं, ये पाउडर वो पाउडर इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए, दोस्तों अगर आप इसको पिला दिया ना सबको, अगर आपकी पूरी फैमिली ने पी लिया तो मैं गारंटी पूर्वक बोल सकती हूँ इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा और इसका रिजल्ट आपको खुद देखने में मिलेगा। ऐसा नहीं कि मैं बोल रही हूँ, आपको देखने में ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहली सामग्री यहाँ पे मैंने लिया है सात से आठ यहाँ पे हमें लेना है मखाने, और मखाने की तासीर ठंडी होती है, आप बिल्कुल ना घबराएं। अब करीबन चार यहाँ पे हम ले लेंगे बादाम। ये देखिए, बादाम की हो तासीर होती है गरम, तो इसका मैं सोल्यूशन आपको बताऊंगी, आप बिल्कुल ना घबराएं, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पे चार बादाम ले लिए हैं। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल। यहाँ पे करीबन एक छोटा चम्मच, आप देख सकते हैं मेरा चम्मच जो है ये छोटा है, तो एक छोटा चम्मच हम इसमें सफ़ेद तिल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसको अगर आपने यूज कर लिया तो आप मार्केट के सारे पाउडर, सारे पाउडर आप छोड़ देंगी। आप इस पाउडर को यूज करिए ना, आपको जो प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन, जो चीज़ आपको शरीर की सारी कमियों को ये पूर्ति करेगा। अब इसमें चौथी सामग्री यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच सौंफ लिया है।
आप सौंफ आराम से डालिए, ये आपके हाजमे को अच्छा रखेगा और आपके पेट को दुरुस्त रखेगा, यानी कि अच्छा रखेगा, यानी कि स्वस्थ रखेगा। अब इन चारों सामग्रियों को हमें करना क्या है, इन चारों सामग्रियों का हम बना लेंगे बारीक पाउडर। यानी कि आप जो मार्केट से पाउडर लेकर के आते हैं तो पाउडर ही तो यूज करते हैं, तो इस तरीके से हमें बनाना है इसका बारीक पाउडर। तो बारीक पाउडर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है मिक्सी का जार, तो इसमें हम इन सभी सामग्रियों को डाल देंगे। दोस्तों आप मेरा विश्वास करना और एक बार ज़रूर ट्राई करना इस नुस्खे को। ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बिल्कुल रामबाण की तरीके से काम करेगा, बहुत तेज़ी से असर करेगा। आपके बच्चों में, बड़ों में किसी के भी कैल्शियम की कमी नहीं होगी। तो चलिए अब इसको इसका मैंने पाउडर बना लिया है। अब आप इसको यूज कैसे करेंगे? अब इसमें जो मैंने बादाम यूज किया था और साथ ही साथ सौंफ यूज की थी, तो आप सोच लें कि जैसे बादाम गर्म होता है तो इसकी जो गर्म तासीर होती है तो हम इसमें यूज करेंगे दूध को। दूध से इस बादाम की गर्मी ख़त्म हो जाएगी। आप सभी लोग जानते होंगे दूध से बादाम की गर्मी ख़त्म होती है, यानी गर्म बादाम ठंडा हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने पाउडर बना लिया है, इसको मैंने एक बाउल में डाल दिया है। अब आप इस तरीके का पाउडर बना करके एक साथ किसी डिब्बी में भर करके रख लीजिए, आप आराम से स्टोर कर सकते हैं इसको। तो आप इस तरीके से पाउडर बना करके रख लीजिए और इसको आप फिर रोज़ आराम से यूज करिए। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक गिलास गर्म दूध। आप गर्म दूध लें, खौला हुआ, खौले हुए दूध को आप लें, गर्मा गर्म दूध को, और उसमें डाल दें इस पाउडर को। जितना मैंने आपको पाउडर बताया है, इसमें मैंने क्वांटिटी बताई है, ये पाउडर एक बार की खुराक है। आप ऐसे समझ लीजिए एक बार की खुराक है और ये बिल्कुल नुकसान नहीं करेगा। आप इस तरीके से पूरा पाउडर इस दूध में डाल दीजिए और दूध में पाउडर डालने के बाद में मैं इसका आपको बताऊंगी कैसे आप बड़ों को दे सकती हैं, कैसे आप बच्चों को दे सकती हैं। आप अगर अपने बच्चों को मार्केट का कुछ पाउडर या कोई इम्यूनिटी बूस्ट पाउडर पिला रही हैं तो प्लीज़ आप वो बंद कर दें। आप ये घरेलू चीज़ों का उपयोग करिए। इससे आपके जो आप चाहती हैं कि हमारे बच्चे में विटामिन की कमी ख़त्म हो जाए, कैल्शियम की कमी ख़त्म हो जाए, खून अच्छे से संचार हो और ब्लड कम ना हो, सब अच्छे से चले, सुचारू रूप से चले। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप घरेलू चीज़ों का यूज करिए, मार्केट की चीज़ों का यूज ना करें। आपको ये घरेलू चीज़ें बहुत ही तेज़ी से फ़ायदा करेंगी और अच्छा वर्क करेगा। तो चलिए अब इसको आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद में अब इसको क्या करेंगे आप, एक घंटे के लिए इसको आप रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। यानी एक घंटे आपको कुछ नहीं करना है, इसको किसी बर्तन से ढक करके आप रख दीजिए। और जब एक घंटे बाद ये दूध रह जाए गुनगुना, जब गुनगुना रह जाए तो आप इसको पी लें। तो अब आप इसको पियेंगे कब?
आपको इस दूध को पीना है रात में सोने से पहले, यानी खाना खाने और सोने से पहले, खाना खाने के बाद में और सोने से पहले। यानी आप जब खाना खाएंगे तो उसके खाना खाने के ठीक आप आधे घंटे बाद इस दूध को पी लीजिए। अगर आप आधे घंटे बाद सोने जा रहे हैं तो दूध को पी लीजिए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहरहाल आप जब सोने जाएं उससे पहले आप इस दूध को पीजिएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से काम करेगा। अब जो लोग मीठा पीना पसंद करते हैं, जो सादा दूध नहीं पी पाते हैं, तो वो इसमें थोड़ा सा हनी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा मीठापन लाने के लिए। और वैसे भी दोस्तों हनी तो फ़ायदा ही करता है, कोई नुकसानदायक चीज़ तो है नहीं। ये सारी चीज़ें शुद्ध होती हैं और इनसे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। आप बड़े आराम से बेधड़क होकर के आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप मार्केट से कुछ पाउडर लेकर के आते हो, आपको पता भी नहीं होता है कि इनके कितने सारे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं आपको, आपको या आपके परिवार में किसी को भी। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसमें ऐड करिए शहद। और जो डायबिटीज़ पेशेंट है वो शहद ऐड ना करें, शहद को ना मिलाएं। आप शहद को स्किप करके यानी कि शहद को अवॉइड करें और बिना शहद के ही दूध पीजिएगा। आपके शरीर की कैल्शियम की कमी सारी खत्म हो जाएगी और कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी और आपके हड्डियों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, खून का संचार, किसी भी प्रकार की कोई समस्या ही नहीं रहेगी। आप इसको लगातार दो महीने तक पिएं, आपकी कैल्शियम की समस्या खत्म। मैंने शहरों में देखा है कि लोग बाग कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए टैबलेट वगैरह खाते हैं। अरे ये चीज़ें खाइए, इनसे आपको फ़ायदा मिलेगा, इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप बच्चे को दे रहे हैं अपने तो इसकी आधी क्वांटिटी, यानी जो मैंने आपको पाउडर बताया था तो आधी क्वांटिटी में दें बच्चे को, और बड़े को मैंने जितना बताया है आप इतना पूरा दे दें तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।